हेलो एवरीवन, कैसे हैं? अब तक के इस वीडियो में हमने भारतीय अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में जिन जिन चीज़ों पे बात किया है एक बार उसको देख लेते हैं एंड अगेन हम अपना नेक्स्ट पार्ट को स्टार्ट करते हैं। तो अब तक की जो क्लास है उसमें ये डिस्कस हो चुका है कि भारत अर्थव्यवस्था के क्षेत्र कौन कौन से हैं, आर्थिक क्रियाएं क्या होती हैं ये हमने समझा, आर्थिक क्रियाएं कौन कौन सी होती हैं इसके बारे में हमने बात किया, अर्थव्यवस्था के क्षेत्र को देखा, प्रकृति के आधार पर क्षेत्रों को प्रकृति प्राथमिक क्रियाएं, द्वितीयक क्रियाएं, तृतीयक क्रियाएं में बांटा गया है, इसको हमने देखा, जिसमें हमने ये देखने की कोशिश की कि जो प्राथमिक क्रियाएं होती हैं वो खेती पे संबंधित होती हैं, जो द्वितीय क्रियाएं होती हैं उद्योगों से संबंधित होती हैं, और जो तृतीय क्रियाएं होती हैं वो सामान्यतः सेवा क्षेत्रों से संबंधित होती हैं जो भुगतान के बदले हमें प्राप्त होती है। ठीक है, तो इस पर अभी तक हमने बात किया हुआ है। और क्षेत्रों में ऐतिहासिक परिवर्तन पे हमने देखा है कि स्टार्टिंग टाइम में हिस्टोरिकल चेंजेस में कि स्टार्टिंग के टाइम में लोग किस तरीके की एक्टिविटी अडॉप्ट लोगों ने किया एंड अगेन लोगों ने कौन सा किया एंड अगेन लोगों ने कैसा किया। उसके बाद हमने कंटिन्यू किया इस फिगर में भारत में हमने ये देखने का कोशिश किया कि जो तीनों सेक्टर है उसका कुल जीडीपी में कितना कंट्रीब्यूशन है, इसको देखने की कोशिश की हमने। इसका इंपॉर्टेंस इतना ज़्यादा क्यों बढ़ता गया तृतीयक क्षेत्र का, इसको देखने की कोशिश की। जस्ट हमने देखा कि रोज़गार के क्षेत्रों में कहाँ सबसे ज़्यादा लोगों को रोज़गार मिलता है, तो देखने में आता है कि चाहे वो 1977 से हो या 78 हो या 2017 से 2018 हो, तो दोनों के दोनों टाइम में जो है हमें जो है ज़्यादातर जो रोज़गार है वो किस क्षेत्रों में देखने को मिलता है, वो प्राथमिक क्षेत्रों में ही देखने को मिलता है। उसके बाद हमने ये देखा कि आज के टाइम में जो जीडीपी में जो किस सेक्टर का कंट्रीब्यूशन सबसे ज़्यादा है, एग्रीकल्चर का है या इंडस्ट्री का है या टर्सरी का है, तो सबसे ज़्यादा जो कंट्रीब्यूशन है वो किसका है, टर्सरी सेक्टर का है। ठीक है, आज हम देखने की कोशिश करेंगे कि कार्य के आधार पर, यानी कि बेस्ड ऑन वर्क, कार्य के आधार पर क्षेत्रों को कितने हिस्सों में क्या किया गया, वर्गीकृत किया है, कितने हिस्सों में बांटा गया है। तो सबसे पहले देखते हैं कार्य के आधार पर जो जब हम कार्य के आधार पर क्षेत्रों के वर्गीकरण की बात करते हैं तब भारतीय क्षेत्रों को दो हिस्सों में वर्गीकृत किया गया है, एक हिस्सा है संगठित और एक हिस्सा है असंगठित। जो संगठित क्षेत्र है उसको हम इंग्लिश में कहते हैं कि ऑर्गेनाइज सेक्टर, बट असंगठित क्षेत्र जो है उसको हम कहते हैं कि अनऑर्गेनाइज सेक्टर। ठीक है, तो इन दो हिस्सों में इसको बांटा गया, एक संगठित क्षेत्र में बांटा गया और एक असंगठित क्षेत्रों में बांटा गया है। ठीक है, तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे दो कहानी है, एक कहानी है कांता की और एक कहानी है कमल की। जो कांता है जो जिस चीज़ में वो काम करती है वो जो क्षेत्र है वो क्या है, संगठित क्षेत्र है, बट कमल जहाँ पर काम करता है वहाँ पे असंगठित क्षेत्र देखने को मिलता है। ठीक है, मतलब असंगठित क्षेत्र है। दोनों के स्टोरी एक बार पढ़ लेते हैं क्या है। तो अगर हम देखें कांता एक कार्यालय में काम करती है और वह सुबह 9:30 से 5:30 तक कार्यालय में रहती है। वह नियमित रूप से प्रत्येक माह के अंत में अपना वेतन पाती है और वेतन के अतिरिक्त वह सरकारी नियमों के तहत भविष्य निधि भी प्राप्त करती है। यानी कि कांता का जो जॉब है पूरे सरकार के पे बेस्ड है, सब कुछ सरकारी काम के हिसाब से होता है, बट जो कमल है वो एक तरीके से असंगठित क्षेत्रों में काम करना पड़ता है, ठीक है। उसके लिए कोई निर्धारित समय, कोई निर्धारित वो नहीं है, ठीक। तो देखते हैं दोनों में क्या अंतर है, संगठित क्षेत्र में और असंगठित क्षेत्र में दोनों में क्या सामान्यतः अंतर है, उसको देखने की कोशिश करते हैं। तो देखते हैं जो संगठित क्षेत्र होता है उसमें क्या होता है, रोजगार सुरक्षित होते हैं, क्योंकि आपको पता है कि जो संगठित क्षेत्र है वो एक तरीके से गवर्नमेंट बेस्ड जॉब होता है, सरकारी जॉब होता है। उसमें क्या देखने को मिलता है, जो रोजगार है वो सुरक्षित है। रोजगार जो है लोगों को ऐसा नहीं होता कि वो बेरोजगार हो जाए, ऐसा कुछ देखने को नहीं मिलता। रोजगार सुरक्षित होता है, कार्य निर्धारित समय होता है। जितने भी आप गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन या गवर्नमेंट जितने भी ऑर्गेनाइजेशन आपने देखा होगा तो आपने ये देखा होगा कि वहाँ पे कार्य का एक निर्धारित समय होता है, भाई 7 से 8 घंटे, 8 घंटे या 6 घंटे कहीं मेन कार्यालय काम होता है, ओवर टाइम ऐसी कुछ चीज़ नहीं होती। स्वास्थ्य की उपलब्धता होती है, सभी सरकारी कर्मचारियों को स्वास्थ्य की बेनिफिट्स अच्छी मिलती है, सभी योजनाओं का बेनिफिट उनको मिलता है, एक अच्छा वेतन उनको मिलता है, एक सामाजिक प्रतिष्ठा। आपको पता है कि सोसाइटी के अंदर जब आपके पास एक गवर्नमेंट जॉब है तो आपको एक सोसाइटी के अंदर बहुत अच्छे नज़रों से, एक बहुत सम्मान तरीके से देखा जाएगा, ठीक है। तो जब जब आपके पास ये सारी चीज़ें होंगी तो ऑब्वियसली आपका जीवन जो है एक बेहतर जीवन होगा, सभी रिसोर्स तक आपकी पहुंच होंगी। अगर आपको एजुकेशन में की बात है या किसी भी चीज़ की बात है, वहाँ तक आप आराम से क्या कर सकते हैं, पहुँच सकते हैं, ठीक है। और जब आपके कार्य समाप्त हो जाएगी, यानी समाप्ति के बाद आपको क्या मिलेगी, पेंशन जैसी चीज़ें भी प्रोवाइड होनी स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। तो जब हम संगठित क्षेत्र की बात करते हैं तो संगठित क्षेत्र में हम क्या क्या देखते हैं, रोजगार सुरक्षित होता है, लोगों का जितना भी रोजगार वो बिल्कुल तरीके से सुरक्षित है। दूसरा है कार्य निर्धारित समय, कार्य का निर्धारित समय होता है, ठीक। स्वास्थ्य की उपलब्धता होती है, अच्छा स्वास्थ्य मिलता है, योजनाओं का लाभ उन्हें बहुत अच्छे तरीके से मिलता है, उचित वेतन, एक अच्छा वेतन उन्हें मिलता है, समाज में प्रतिष्ठा बहुत अच्छी होती है, बेहतर जीवन होता है उनका, और सभी संसाधनों तक उनकी पहुंच होती है, यानी कि जिन जिन चीज़ों को लेना चाहते हैं वो चीज़ें उन्हें बहुत अच्छे तरीके से मिल जाती हैं। लास्ट है कार्य समाप्ति के बाद, यानी कि जब वो काम करने की अवस्था के बाद जो है उनको क्या मिलती है, उनको पेंशन जैसी चीज़ें प्रोवाइड करवाने की भी क्या है, व्यवस्था है। तो ये सारी सुविधा, ये सारी फैसिलिटीज़ किस क्षेत्र की आती है, तो संगठित क्षेत्र यानी कि ऑर्गेनाइज सेक्टर की आती है, ठीक है। तो अब चलते हैं असंगठित क्षेत्रों के ऊपर कि असंगठित क्षेत्र में क्या क्या है। तो असंगठित क्षेत्र की बात करते हैं तो रोजगार जो है वो इसमें क्या होता है, सुरक्षित होता है, यानी कि कभी भी किसी व्यक्ति को कब जॉब से निकालते कुछ पता नहीं होता, यानी कि आज रोजगार है तो कल रोजगार नहीं होगा, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। निर्धारित कार्य का कोई समय नहीं है, यानी कि इसके जो कार्य हैं कोई समय नहीं है, आपको 8 घंटे भी करवा सकता है, आपसे 12 घंटे भी करवा सकता है, आपको कुछ पैसे देके हो 13 घंटे 14 घंटे कुछ भी करवा सकता है, यानी कि कार्य का कोई निर्धारित समय नहीं है। स्वास्थ्य उपलब्धता का अभाव, सभी लोगों को एक बेहतर स्वास्थ्य की सुविधाएं नहीं मिलती, योजनाओं का बराबर लाभ नहीं मिलता, वेतन जो है बहुत ही कम मिलता है, सामाजिक प्रतिष्ठा है वो बहुत ही कम होती है, संसाधनों तक पहुँच नहीं होता, ठीक है। कार्य की कोई गारंटी नहीं है कि मैं आज आपके पास रोजगार है नहीं है। निम्न जीवन स्तर, जो लाइफ स्टाइल है वो लो क्वालिटी का होता है, ज़्यादा बेहतर नहीं होता। तो असंगठित क्षेत्र में अगर हम देखें तो जो भी प्राइवेट सेक्टर में काम करने वाले व्यक्ति हैं उनके सामने में इस तरीके के चैलेंजेस हैं। उनका रोज़गार है वो एक असुरक्षित रोज़गार है, निर्धारित कार्य का समय नहीं है, यानी कि उनको कितने देर काम करना है कोई लिमिटेड नहीं है। स्वास्थ्य उपलब्धता का अभाव, ठीक है। उसके बाद योजना का उनको बराबर लाभ नहीं मिलता, कम वेतन मिलता है, ठीक है। प्रतिष्ठा में कमी है, इनके संसाधनों तक पहुंच का अभाव है, कार्य की कोई गारंटी नहीं है और उनका जो जीवन स्तर है बहुत ही निम्न किस्म का है, बहुत निम्न दर्जे का है। तो ये कुछ बातें हैं संगठित क्षेत्र की और ये कुछ बातें हैं असंगठित क्षेत्र की। तो अब हम देखते हैं स्वामित्व के आधार पर क्षेत्र को कितने हिस्सों में बांटा गया। तो स्वामित्व के आधार पर क्षेत्र को दो हिस्सों में बांटा गया, सार्वजनिक क्षेत्र और निजी क्षेत्र। तो देखते हैं सार्वजनिक क्षेत्र के बारे में और निजी क्षेत्र के बारे में क्या क्या दोनों में अंतर है, क्या क्या डिफरेंस है दोनों में, इसको समझने की अब कोशिश करते हैं। तो जब हम सार्वजनिक क्षेत्र की बात करते हैं, सरकार के नियंत्रण में होता है, यानी कि सरकार ही इसकी देखरेख करती है, रोजगार सुरक्षित होता है, योजनाओं का लाभ मिलता है, सेवा सरकार देती है, लाभ कमाना इसका उद्देश्य नहीं है बल्कि सामाजिक कल्याण करना, ठीक है, सोशल वेलफेयर यानी कि समाज के कल्याण पे इस काम करना इसका मुख्य उद्देश्य है। उदाहरण के लिए आप इंडियन रेलवे को देख सकते हैं, भारतीय रेलवे को देख सकते हैं। तो जब आप सार्वजनिक क्षेत्र की बात करते हैं तो सार्वजनिक क्षेत्र का मतलब यह है कि सरकार का इसमें बिल्कुल भी नियंत्रण नहीं होता, रोजगार जो है बहुत ही सुरक्षित होती है। उसके बाद आप देखेंगे कि योजनाओं का लाभ सेवा सरकार देती है, लाभ कमाना इसका उद्देश्य नहीं है, सामाजिक कल्याण करना इसका मुख्य उद्देश्य होता है। उदाहरण के लिए आप इंडियन रेलवे को देख और समझ सकते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं निजी क्षेत्र। तो निजी क्षेत्र जो है निजी व्यक्ति के नियंत्रण में होता है, रोजगार असुरक्षित होता है। जैसा कि हमने कहा कि कोई प्राइवेट सेक्टर का जॉब है, ज़रूरी नहीं है कि जॉब बिल्कुल ही सिक्योर हो, कभी भी हट सकता है। सभी योजनाओं का लाभ मिले ये भी कोई गारंटी नहीं। लाभ प्रथम इनका सबसे पहला उद्देश्य होता है, प्रॉफिट कमाना, लाभ कमाना, फ़ायदा कमाना। उसके बाद सामाजिक कल्याण करना इनका उद्देश्य नहीं है, यानी कि सोशल वेलफेयर पर काम करना इनका उद्देश्य नहीं है। इनका तो सिर्फ उद्देश्य यह है कि लाभ कमाएंगे और बेनिफिट कमाएंगे, बस यही इनका उद्देश्य होता है। उदाहरण के लिए आप जियो को देख सकते हैं, अडानी ग्रुप को देख सकते हैं, डीएलएफ को देख सकते हैं और ऐसे कई चीज़ों को देख सकते हैं जो निजी क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। तो निजी क्षेत्र की विशेषता क्या है, ये निजी नियंत्रण में होता है, रोजगार असुरक्षित होता है, सभी योजनाओं का लाभ नहीं मिलता, लाभ इनका पहला होता है, सामाजिक कल्याण करना इनका उद्देश्य नहीं होता। उदाहरण के लिए जियो, अडानी जैसे ग्रुपों को देख सकते हैं आप, ठीक है। अब ये सवाल है कि एक सोचने वाला विषय है कि अतिरिक्त रोजगार का सृजन कैसे किया जा सकता है, ज़्यादा से ज़्यादा रोजगार का सृजन कैसे किया जा सकता है। तो अतिरिक्त रोजगार का सृजन हम दो तरीके से कर सकते हैं, दो मेथड्स हैं जिनसे आप ज़्यादा से ज़्यादा रोजगार को जनरेट कर सकते हैं। पहला हो गया अल्पकालीन यानी कि शॉर्ट टर्म, ठीक है, थोड़ा लिख देता हूँ मैं आपको। पहला हो गया आपका शॉर्ट टर्म और दूसरा हो गया आपका, नीचे लिख लो, दूसरा हो गया आपका लॉन्ग टर्म, यानी कि एक हो गया अल्पकालीन, एक हो गया दीर्घकालीन। ये दोनों तरीके कारगर हैं ज़्यादातर रोजगार के विकास करने में, ठीक है। तो चलते हैं एक एक करके बात करते हैं। जो पहला तरीका है उसको कहते हैं अल्पकालीन तरीके, शॉर्ट टर्म। कौन सा टर्म?
शॉर्ट टर्म, जैसे मनरेगा जैसे कार्यक्रम को प्रोत्साहित करना, मनरेगा के कार्यक्रम के बारे में लोगों को बताना, ये लोगों में रोज़गार ला सकता है। बेरोज़गार होने पर लोगों को अगर रोज़गार भत्ता मिले, यानी कि ये देखा जाए कि जो व्यक्ति बेरोज़गार है उसको बेरोज़गार होने पर रोज़गार भत्ता कुछ कुछ पैसे दे दिया जाए, ठीक है। इसके साथ ये होता है कि गरीबों में भी, यानी कि हम कहते हैं कि गरीब लोगों को रोज़गार की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है, लेकिन गरीबों में भी कुछ लोग बहुत ज़्यादा गरीब हैं, ठीक है। गरीबों में भी गरीब लोगों को आप रोज़गार दें तो हम ज़्यादा से ज़्यादा रोज़गार जनरेट कर सकते हैं। स्वास्थ्य की उपलब्धता, लोगों के अगर पास स्वास्थ्य अच्छा होगा, विकल्प अच्छा होगा तो ऑब्वियसली अच्छा जीवन स्तर जीने की कोशिश करेगा। सरकारी सहायता जितनी हो सके लोगों तक पहुँचाएँ। महिलाओं का एक तिहाई आरक्षण और रोज़गार, यानी कि महिलाओं को जो है ज़्यादा से ज़्यादा क्षेत्रों में रोज़गार उपलब्ध करवाना, महिलाओं के लिए रिजर्वेशन लेके आना, जिससे महिला ज़्यादातर रोज़गार में संलग्न हो सके, ठीक है। तो जब बोलते हैं कि शॉर्ट टर्म क्या है, शॉर्ट टर्म तरीके क्या है जिनसे रोज़गार लाया जा सकता है, तो पहला हो गया आपका मनरेगा, महात्मा गांधी नेशनल रोजगार गारंटी अधिनियम, इस पर भी बात करेंगे। उसके बाद यह है कि बेरोजगार होने पर जब कोई व्यक्ति बेरोजगार है तो उसको बेरोजगार भत्ता आप उपलब्ध करवा दो। इसके साथ गरीबों में भी जो गरीब लोग हैं, यानी कि गरीबों में भी जो गरीब लोग हैं उनको आप रोज़गार दे दो। स्वास्थ्य की उपलब्धता यानी कि अच्छी मेडिकल फैसिलिटीज़, गवर्नमेंट की जो पॉलिसी है वो प्रोवाइड करवा दो। महिलाओं को एक तिहाई आरक्षण और रोज़गार इनको उपलब्ध करवा दो। तो ये वो तरीके हैं जो शॉर्ट टर्म है, अल्पकालीन है, अल्पकालीन तरीके इनको कहे जाते हैं और इनको माना जाता है, ठीक है। तो चलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक पे एंड जो दीर्घकालीन तरीके हैं यानी कि लॉन्ग टर्म पॉलिसी क्या होनी चाहिए हमारी, ठीक है। तो देखो दीर्घकालीन तरीके जो रोज़गार को जनरेट कर सकते हैं, जैसे कृषि क्षेत्र में सुधार कर दें, एग्रीकल्चर क्षेत्र में हम सुधार कर दें, ग्रामीण क्षेत्र में उद्योग स्थापित कर दें, ग्रामीण क्षेत्र में जो उद्योग है उसको स्थापित करना, स्वास्थ्य सुविधाओं को बेहतर करना, ठीक है। उसके बाद क्या, विद्यालय और कॉलेजों की स्थापना करना, कुशल नीति, बेहतर कार्यक्रम, ये सभी तरीके उपरोक्त तरीके से रोजगार का विकास जो है वो हो सकता है, ठीक है। अब बात करते हैं महात्मा गांधी नेशनल रोजगार गारंटी अधिनियम 2005 पे क्या है मनरेगा, ठीक है। तो भारत सरकार ने भारत के 625 जिलों में कार्य के अधिकार को लागू करने के लिए मनरेगा जैसे कार्यक्रम को चलाया है, जिसका मुख्य उद्देश्य जो व्यक्ति कार्य नहीं कर रहा है और यह कार्य करने में सक्षम है उन्हें रोजगार उपलब्ध करवाना है, ठीक है। कितने जिलों में? 625 जिलों में। इसको महात्मा गांधी रोजगार गारंटी अधिनियम के नाम से भी जानते हैं, जिसमें ग्रामीण क्षेत्रों में रहने वाले लोगों को 100 दिन के कार्य की गारंटी दी जाती है और उनके कार्य के हिसाब से उनको उसका भुगतान किया जाता है। और जब 5 किलोमीटर से दूर किसी व्यक्ति को कार्य करने के लिए भेजा जाता है तो उसको किराया भत्ता भी दिया जाता है। यानी कि आप मानिए कि मनरेगा के अंदर 5 किलोमीटर के जो अंडर है उसी के डिस्टेंस में आपको काम करने के लिए कहा जाता है। लेकिन कई बार क्या होता है कि इन 5 किलोमीटर में आपको जॉब नहीं मिलता है, इन 5 किलोमीटर के इस वाले हिस्से में जॉब मिलती है। तो जब आप इस एरिया में काम करेंगे तो बदले में आपको इसके कुछ कुछ बेनिफिशियल चीज़ भी प्रोवाइड हो जाएंगी, ठीक है।
इसके साथ अगर रोज़गार देने में सरकार सक्षम नहीं होती तो बेरोज़गार व्यक्ति को बेरोज़गार भत्ता भी मिलता है, ठीक है। यानी कि जब रोज़गार देने में सक्षम नहीं है तो सरकार आपको बेरोज़गार भत्ता भी देगी। इसके साथ इसका पंजीकरण पंचायत के अंदर होता है। तो ये था महात्मा गांधी नेशनल रोजगार गारंटी अधिनियम के बारे में, ठीक है। ये भारत सरकार ने भारत के 625 जिलों में चलाया था। इसको महात्मा गांधी रोजगार गारंटी अधिनियम कहते हैं। इसमें लोगों को 100 दिन काम करने के लिए कहा जाता है, उनके कार्य के हिसाब से उनको भुगतान किया जाता है और जब 5 किलोमीटर से दूर किसी व्यक्ति को कार्य के लिए भेजा जाता है उसको किराया भत्ता भी दिया जाता है। इसके साथ अगर रोज़गार देने में कोई सक्षम नहीं होता है तो बेरोज़गार व्यक्ति को बेरोज़गार भत्ता मिलता है और इसके साथ पंजीकरण जो होता है पंचायत के अंदर होता है। इस फोटो में आप देख सकते हैं कि मनरेगा के तहत एक महिला जो है वो पेंट करने का काम कर रही है। जब यहाँ पे भी एक महिला पेंट करने का काम कर रही है, तो ये काम एक मनरेगा के तहत हो रहा है, ठीक है। सो thank you and मुझे लगता है कि यहाँ तक आपको बात समझ में आई होगी। एंड इससे रिलेटेड अगर आपके पास कोई भी डाउट है एंड कोई भी क्वेरी है तो आप हमारे इस कमेंट बॉक्स में कर सकते हैं एंड हमारी जो टीम है वो आपके इन प्रॉब्लम्स को लेने की कोशिश करेगी। ओके, ठीक है। So okay, that's it.